तो सभी प्यारे बच्चों को नमस्कार। आज इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ वालों सुन लो, केमिस्ट्री का जो पांचवा चैप्टर है पृष्ठ रसायन, उसमें तीन लेक्चर्स हो गए थे, चौथे की बारी है जिसमें हम एंजाइम उत्प्रेरण और ज़ियोलाइट उत्प्रेरण पढ़ेंगे। और हंड्रेड परसेंट गारंटी होती है इन दोनों के आने की, हंड्रेड परसेंट, एक दो परसेंट नहीं। कोई कहता ना भाई इतने परसेंट, हम कर हंड्रेड परसेंट इन दोनों के आने की गारंटी रहती है, चाहे हो एंजाइम और चाहे हो ज़ियोलाइट उत्प्रेरण। ठीक है भाई, ये दोनों के दोनों क्या होते हैं, एग्जाम में आने ही आने हैं। तो क्यों ना हम इसको निपटा दें, आपके दिमाग में क्यों ना फिट कर दें, क्योंकि हमारे लिए तो एज ए स्टूडेंट एक एक नंबर का महत्व है, एक एक नंबर का इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जी शुरू करते हैं। कॉपी लेके बैठ जाइए, कलम लेके, ठीक है। सबसे पहले आता है एंजाइम उत्प्रेरण। हम पहले देखते हैं होता क्या है। देखो, रासायनिक अपक्रिया में जीवित जीवाश्म जो एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित होते हैं। एंजाइम पहले जान लो, रासायनिक प्रक्रिया में जीवित जीवाश्म होते हैं, जो जी रहे हैं, जीवित होते हैं, वह एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित होते हैं। पॉइंट नंबर वन। उसके बाद ये कह रहा है एंजाइम, यहाँ एंजाइम नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक है, ठीक है, नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक। उसके बाद एंजाइम उच्च अणु भार वाले प्रोटीन अणु है। अब ऑब्जेक्टिव कहां से भी बन जाएगा मुझे भी नहीं पता, बन भी सकता है कि भाई एंजाइम नाइट्रो है तो नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक यौगिक, एंजाइम उच्च अणु भार वाले प्रोटीन अणु है। एंजाइम अणुओं का आकार देखो, अणुओं का आकार ध्यान देना, सौ एंगस्ट्राम से एक हजार एंगस्ट्राम होता है। ये अणु का आकार निश्चित रूप से ऑब्जेक्टिव बन सकता है, तो अणुओं का आकार सौ टू हंड्रेड एक हजार बन सकता है, एंगस्ट्राम होता है। ये जल में कोलाइडी विलयन बनाते हैं, ठीक है, कोलाइडी विलयन बनाएंगे। जीवों एवं पेड़ पौधों में अनेक अभिक्रिया एंजाइम द्वारा उत्प्रेरित होती है। जीवों में जितने भी जीव जंतु हैं, पेड़ पौधे हैं, बहुत सारी अभिक्रिया ऐसी होती हैं जो एंजाइम ही संपन्न करवाता है, उसके बिना पॉसिबल नहीं होता है। आप बातों को समझिए। एंजाइमों को जैव रासायनिक उत्प्रेरक तथा इस घटना को एंजाइम उत्प्रेरण कहते हैं। क्या मैंने कहा? एंजाइमों को जैव रासायनिक उत्प्रेरक या एंजाइम उत्प्रेरक कह लो, तथा इस घटना को हम क्या कहते हैं? एंजाइम उत्प्रेरण कहते हैं। इसका पीडीएफ जो है जस्ट ट्वेल्व क्लासेस के पर आपको मिल जाएगा, ठीक है भाई।
जस्टवेल CLASSES के ऐप पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करके ले सकते हैं। अच्छा, इसके हमें कुछ एग्जाम्पल्स देख लेने चाहिए, क्योंकि बिना एग्जाम्पल के कारगर साबित कैसे होंगे। इसका एग्जाम्पल देखना जरूरी है। इतना तो आप लिख सकते हो हमारे साथ जितना मैं बोल रहा हूं कि भाई फलाने फलाने चिलाने चिलाने, ठीक है, टॉप करने का मजा तभी आएगा। ग्लूकोज का एथिल एल्कोहल में परिवर्तन, देखो ध्यान से, ये जो ग्लूकोज है यहाँ पे मैंने लिख लिया C six H twelve O six, ये क्या है, ग्लूकोज है। जाइसेम एंजाइम की उपस्थिति में ये चेंज होता है एथिल एल्कोहल में, एथिल एल्कोहल में, ठीक है भाई, ध्यान दीजिएगा। मैं फिर से कहना चाहता हूं कि ग्लूकोज जो है ये हमारा एंजाइम है, क्या है, ये हमारा एंजाइम है, और इसी की उपस्थिति में ग्लूकोज क्या होगा, एथिल एल्कोहल में परिवर्तित हो रहा, आप देख पा रहे हो। तो ये हो गया जाइसेम एंजाइम। ये एक एंजाइम उत्प्रेरक है, जैव रासायनिक उत्प्रेरक, एंजाइम उत्प्रेरक। ये जो घटना होती है एंजाइम उत्प्रेरण होती है। बोलो समझ में आया कि नहीं? देखो दिमाग में घुसेगा तभी जब तुम चेला पढ़ेगा, जब पढ़ेगा नहीं तो कोई काम नहीं होगा, याद रखिएगा। पढ़ना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, जज्बे के साथ लड़ना पड़ेगा। दूसरा एग्जाम्पल, दूध का दही में परिवर्तन। इसमें क्या होता है, दूध से जब दही का परिवर्तन होता है तो काम कौन करता है, लैक्टिक एंजाइम। ये जो एंजाइम, ये भी एक एंजाइम उत्प्रेरण है, ये भी क्या है, एंजाइम उत्प्रेरक है आपका। तो दूध का दही में परिवर्तन, ये दोनों एग्जाम्पल आप बिल्कुल मैं चाहूंगा कि याद रखिएगा, ठीक है भाई। तो पहला तो हमने हंड्रेड परसेंट निपटा दिया एंजाइम उत्प्रेरण। आप देख पा रहे हो पहला बहुत मजेदार चीजें हैं, आपने निपटा दिया इसको कि नहीं निपटा दिया, तीन नंबर क्लियर कर लिया आपने। अगर एग्जाम्पल लिख देते हो तो दो तीन में आता है। अगला, अगला देखो क्या है, बहुत बड़े चीजों को इजी में करके लाया हूं। ये तो हंड्रेड परसेंट देखो वेरी इंपॉर्टेंट लिखा हुआ मैंने है, यहाँ पे आप देख सकते हो वेरी इंपॉर्टेंट लिखा हुआ मैंने कि जिओलाइट उत्प्रेरण बहुत बार पूछा जाता है, बार बार। तो जिओलाइट सरंध्र एल्यूमिनो सिलिकेट लवण होते हैं। सरंध्र मतलब रंध्र युक्त, छिद्र होता है उसमें। सरंध्र का मतलब यह समझिएगा कि उसमें छिद्र होता है, और यही मैं कह रहा हूं यहाँ पे कि जिओलाइट सरंध्र एल्यूमिनो सिलिकेट लवण होते हैं।
एल्यूमिनो सिलिकेट लवण होते हैं। ये प्राकृतिक एवं कृत्रिम दोनों प्रकार के होते हैं। ये प्राकृतिक भी होते हैं, कृत्रिम दोनों प्रकार, मतलब प्राकृतिक मतलब नेचुरली भी पाए जाते हैं, मानव द्वारा भी बनाए जाते हैं। प्राकृतिक और कृत्रिम का बेसिक मतलब हमारा यही है, ठीक है। इन्हें उत्प्रेरक के रूप में काम में लेने से पहले गर्म तो करना पड़ेगा भाई, है गर्म करना पड़ता है, काम में लेना है तो इसको गर्म कर किया जाता है, जिससे इनके अंदर का क्रिस्टलीय जल वाष्पित हो जाता है। जो जल होता है वो वाष्प में बदल जाता है, बाहर चला जाता है, और जिओलाइट अधिक सरंध्र हो जाए और छेद इसमें हो जाए, छिद्र और हो जाए, सरंध्र हो जाते हैं। एग्जाम्पल के रूप में बताते हैं तुम्हें, ये आपका एग्जाम्पल जो है कह रहा है एल्कोहल को पेट्रोल में परिवर्तित करने के लिए ZMS 5 जिओलाइट उत्प्रेरक की आवश्यकता होती है। अगर हमें एल्कोहल को पेट्रोल में परिवर्तित करना चाहते हैं तो कुछ मत करो मेरे दोस्त, ZMS ये जो जिओलाइट है उत्प्रेरक के रूप में लगा दो, आपका एल्कोहल तैयार हो जाएगा पेट्रोल में कुछ समय बाद। तो भाई क्या बात, एकदम बहुत बड़ी चीज को छोटे में बता के तुम्हें समझा रहा हूं, कितना अच्छा फील हो रहा है, फील हो रहा है कि नहीं भाई? तो ये हो गया जिओलाइट उत्प्रेरण, क्लियर कट बात हुई। फिर से इसमें सरंध्र एल्युमिनियम सिलिकेट होता है, ये प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों प्रकार के होते हैं। इन्हें उत्प्रेरक के रूप में काम में लेने से पहले गर्म किया जाता है, जिससे इनके अंदर का क्रिस्टलीय जल वाष्पित हो जाए और जिओलाइट अधिक सरंध्र हो जाए। एग्जाम्पल देख लिया। अच्छा, जिओलाइट का सूत्र क्या होता है, ये देखो, ये जिओलाइट का, जिओलाइट का सामान्य सूत्र, ठीक है भाई, जिओलाइट का सामान्य सूत्र, ओके। अब ये नीचे जो है ZMS जिओलाइट का सूत्र है, दोनों आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए लिख जरूर लीजिएगा। लिख इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में डाल लीजिए। कभी कभी पूछ देता ऐसे ही क्वेश्चन है, ससुरा कहाँ मास्टर लोग तो पढ़ाया ही नहीं था, कहाँ से आया है? तो भाई यहीं से आता है। तो ये अब खत्म हुआ आपका दो चीजें, एंजाइम उत्प्रेरण और जिओलाइट उत्प्रेरण। अब इसके बाद कोलाइड है, कोलाइडिक विलयन, निलंबन, वास्तविक विलयन, क्रिस्टलाभ क्या होता है, कोलाइडिक विलयन। अब इसके बाद वो सब शुरू होगा, तो इसको नोट कर लीजिए और अगले वीडियो में सारी चीजें शुरू हो जाएंगी। अगर आप फुल कोर्स लेना चाहते हैं, मतलब चाहते हो ना ऑफलाइन जाना पड़े ना कहीं नहीं जाना पड़े, सब हम यहीं पढ़े, तो आप क्या करिए, अपने मोबाइल में जो है ना जस्टवेल CLASSES का ऐप क्या करिए, डाउनलोड जरूर कर लीजिए। टेस्ट भी होने वाला है तो टेस्ट भी दे पाइएगा। फुल कोर्स अभी चल रहा है सात सौ निन्यानवे में, और ले लीजिए, नहीं तो फीस हो जाएगा चौदह सौ निन्यानवे। ठीक है, आपको मैं अपना एक नंबर भी छोड़ देता हूँ जिसपे आप मुझसे बात कर सकते हैं कि सर जुड़ना है तो कैसे जुड़े। तो इस नंबर पे आप कॉल करके हमारा नया बैच ले सकते हैं, जिसमें आपको physics, chemistry, math, Hindi, English सभी सब्जेक्ट मिलने वाला है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए, और अगले पार्ट कब चाहिए जल्दी से बता दीजिए। तो all the best, bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।